किसान भाइयों, अगेती मटर की खेती करके हम एक एकड़ से लाखों रुपया कमा सकते हैं, क्योंकि अगेती मटर के जो बाजार भाव मिलते हैं वह पूरे साल के अंदर सबसे ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन हमारे देश में लगभग 60% किसान अगेती मटर की खेती करके अपनी लागत को भी नहीं निकाल पाते हैं। तो आखिर किसान अगेती मटर की खेती करके फेल क्यों हो जाते हैं? बुआई करते समय कौन-कौन सी सावधानियों को ये ध्यान में नहीं रखते हैं? साथ ही जब हमारी फसल लगभग 15 से 20 दिनों की हो जाती है, उस समय पर किसानों के सामने जो प्रॉब्लम आती है, जैसे कि फसल पीली हो जाती है, पौधों की ग्रोथ रुक जाती है और अक्सर उस टाइम पर किसान फेल हो जाते हैं। तो, तो किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से अगेती मटर की बुआई हमें किस समय पर करनी चाहिए, कितने तापमान होना चाहिए, बुआई करते समय हमें कौन-कौन से बीज का चयन करना चाहिए, साथ ही साथ किन-किन सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, फसल के अंदर आने वाले समय में किन-किन बीमारियों को शुरुआत में ही हम किस तरह से नियंत्रण करना चाहिए और हमारी फसल से शानदार फसल के रूप में उसका उत्पादन भी एक बेहतरीन तरीके से हो सके। तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं मनोज आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एग्री होमा में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे अगेती मटर की बुआई हमें किस महीने में और किस तारीख से करनी चाहिए। किसान भाइयों, अगेती मटर का मतलब होता है कि जब आपके एरिए में तापमान 32 डिग्री से या 32 डिग्री के नीचे आ जाए तो उस समय पर यदि आप मटर की बुआई करते हैं तो उत्पादन आपको सबसे अच्छा मिलेगा। अगर आप महीने के हिसाब से बुआई करना चाहते हैं तो लगभग 32 डिग्री या 32 डिग्री से नीचे का जो टेम्परेचर आता है वह पूरे साल में सितंबर महीने के आखिरी सप्ताह में होता है या अक्टूबर महीने के प्रथम सप्ताह में होता है, उस समय पर आप बुआई कर सकते हैं। अब बात करेंगे किसान भाइयों, खेत की तैयारी किस तरह से करनी चाहिए, बेसल डोज में हमें कौन-कौन से खाद उर्वरक अपने खेत में डालने चाहिए। किसान भाइयों, मटर की खेती के लिए दोमट मिट्टी या बलुई दोमट मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है। खेत की अच्छी तरह से जुताई करने के बाद हो सके तो लगभग 3 से 4 टाली आप देसी गोबर की सड़ी गली खाद अपने खेत के अंदर जरूर डालें। रासायनिक खादों में किसान भाइयों सिंगल सुपर फास्फेट एक बोरी, इसके अलावा एक बोरी डाई अमोनिया फास्फेट डीएपी, 35 किलो पोटास और लगभग 15 किलो यूरिया एक एकड़ के हिसाब से जरूर डालें। जमीन के अंदर के कीड़ों के लिए 5 किलो रिजेंट दानेदार वाला खेत में अवश्य डालें।
ये सब करने के बाद किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे बीज का। बीज कौन सा लेना चाहिए, कितनी मात्रा में खेत के अंदर रखनी चाहिए। तो किसान भाइयों, मार्केट में बहुत सी वैरायटियां हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली वैरायटी है वो है एडवांटा कंपनी का जी एस टेन। इसको सबसे ज़्यादा किसान लगाते हैं। इसके अलावा आप अपने एरिए के हिसाब से बीज का चुनाव कर सकते हैं। जो वैरायटी आपके एरिए में सबसे बढ़िया उत्पादन देती है उसी को आप लगाएं। बीज की मात्रा 35 से 40 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बोना चाहिए। अब बात करते हैं बुआई करते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। तो सबसे पहले किसान भाइयों, बीज को बोने से पहले कार्बेंडाजिम 3 ग्राम प्रति किलो के हिसाब से या थायरम से उपचारित करके 2 घंटे बाद ही बुआई करना चाहिए। किसान भाइयों, बुआई करते समय ध्यान रखें खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए। अधिक पैदावार के लिए सिंचाई किसान भाइयों आप फूल आने की अवस्था पर ही आपको करनी चाहिए। जब हमारी फसल 15 से 20 दिनों की हो जाए तो उस समय पर आपको एन पी के उन्नीस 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 या एन पी के बीस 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 का स्प्रे कर देना है। ये स्प्रे करने के लगभग 5 से 7 दिन बाद हमें दूसरे स्प्रे करना है। किसी भी आप फंगिसाइड का आप कर लीजिए। ऐसा करने से आने वाले समय में अपने फसल के अंदर कोई भी फंगिस वाली बीमारियां नहीं लगेगी। तो उम्मीद है किसान भाइयों जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।